नमस्कार मैं सिम्रंजीत बिहारी न्यूज से सस्ते LED बल्ब के बाद अब सस्ते AC बांटने की तैयारी में है नरेंद्र मोदी की सरकार जे हाँ सही सुन रहा है आप मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार दोहजार उन्नेस के लोग सभा चुनाओं में प्रचन जीत के बाद नरेंद्र मोदी सरकार भारत की जंता को सस्ते दर पर AC बांटने की तैयारी कर रहे है देश भर में लगातार बढ़ते तापमाल और भीशन गर्मी से राहत दिलाने के नाम पर नरेंद्र मोदी सरकार ऐसे वितरण योजना लागू करना चाहती है मोदी सरकार और BJP के सलाहकारों का ऐसा मानना है कि देश में मध्यमवर्ग लगतार बढ़ता जा रहा है AC जैसे सुक सुविधाओं के साधन की और उनका अकर्शन है लेकिन कीमत जादा होने की वज़ए से वो मन मसूस कर रह जाते है और AC में रहने सोने का उनका सपना अधूरा रह जाता है अब ये दावा किया जा रहा है कि मोदी सरकार देश की जनता में सस्ते कीमतों वाली AC का वितरन करना चाहती है सरकार द्वारा बांटी जाने वाली इस AC की कीमत बाजार में मिलने वाली AC की तुलना में 20-25 प्रतिशत तक कम होगी कई मीडिया रिपोर्ट्स यह भी दावा कर रहे हैं कि मोधी सरकार की ओर से बांटी जाने वाले इस AC की कीमत अन AC की तुलना में 30 प्रतिशत तक कम हो सकती है इस AC की खासियत बताई जा रही है कि इसमें बिजली की खपद भी आम AC का मुकाबले 35-40 प्रतिशत तक कम होगी अगर आप चाहेंगे तो इस AC को ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं वही सरकार इस AC को इंस्टॉल करने के लिए विशेस मेकानिकों की नियुक्ती करने पर भी जोर देगी जो 24 घंटे के भीतर वो भोकता के घर, दुकान या आफिस में से इंस्टॉल कर सकेंगे और खराब होने के स्थिती में एक कॉल पर मरमत के लिए 3 घंटे के अंदर पहुँच भी जाएंगे ऐसे बताया जा रहा है कि इस AC का निर्मान सरकारी कमपनी EDCL करेगी अनुमान लगाया जा रहा है कि जुलाई के महीने से यह AC बाजार में आ जाएगी और सरकार का लक्ष है कि अगले 2 साल तक 2 लाख लोगों को यह AC दे दिया जाए सरकारी सुत्रों की माने तो इस AC पर 1 साल की गारेंटी होगी जबकि इसके कमपरिशर पर 5 साल की गारेंटी दी जाएगी धन्यवाद